Hello students, welcome to the mind blowing platform of Physics Wallah. ये साथ रहे अमर, हमारा नाम है अक्सा कमर, मैं हूं आपकी इंग्लिश की मेंटोर और दोस्त। I hope you people are doing well. अच्छे से पढ़ रहे हो भाई, एग्जाम बिल्कुल सर पे खड़ा है। आज Cheat Sheet Series का आपका जो टॉपिक है वो है कंजंक्शन। तो बच्चों आज का टॉपिक है आपका conjunctions. कंजंक्शन जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, जंक्शंस, जैसे जंक्शन होता है ना, प्रयागराज जंक्शन आपका, ट्रेनें आती हैं ट्रेनें जाती हैं, आपको एक सिटी से दूसरी सिटी से कनेक्ट करती हैं। बस वैसे ही कंजंक्शन का काम होता है, वो वर्ड्स को, सेंटेंसेस को, फ्रेजेस को, क्लॉजेस को एक दूसरे से जोड़ता है। जैसा कि हमारे घर की शादियों में होती हैं, पंडित जी का रोल, काजी का रोल, फादर का रोल, वो क्या करते हैं बेटा, रिश्तों को जोड़ने का काम करते हैं, परिवारों को जोड़ने का काम करते हैं। बस वही रोल होता है आपके कंजंक्शन का। वो क्या करता है, वो शब्दों को, आपके वाक्यों को, आपके फ्रेजेस को, आपके क्लॉजेस को जोड़ देता है और एक बना देता है। तो चलो आओ इसको और अच्छे से डिटेल में समझते हैं। तो आइए भाई, कंजंक्शन को हम समझ गए हैं, अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मस्ट do में आपको कंप्लीट चैप्टर करोगे बेटा, क्योंकि इंग्लिश grammar में आपके पास कोई चॉइस नहीं होती है कि हम ये पोर्शन छोड़ दें, ये पोर्शन पढ़ लें, इसमें से आएगा उसमें से नहीं आएगा। Grammar फुल फ्लैश आता है, कहीं से कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। आगे कंपटीशन के पेपर में बेटा ऐसे ही होता है। Now coming to conjunction, conjunction आपका जिस शब्द से अडॉप्ट किया गया है वो है आपका कॉन्जॉइन, मतलब वो शब्द जो किसी भी वर्ड को, फ्रेजेस को, क्लॉजेस को, आपके सेंटेंस को जोड़ता हो, उसका मतलब होता है कोजॉइन, जोड़ना, जोड़ना किसी चीज को। अब इसके तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहला आपका होता है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, फिर होता है सबऑर्डिनेटिंग, फिर होता है आपका कोरिलेटिव कंजंक्शन, ठीक। सबसे पहला कंजंक्शन जो आज हम पढ़ेंगे वो है आपका कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन जैसा कि उसका नाम सजेस्ट कर रहा है, कोऑर्डिनेटिंग मतलब वो कोऑर्डिनेशन बैठाता है। कोई भी दो सेंटेंस को, ऐसे वो दो सेंटेंसेस को बेटा जोड़ता है जिसमें बात जो सब्जेक्ट है वो सिमिलर होगा, या तो फिर जो बात वो कहना चाह रहे हैं ना बराबरी की होगी, सेंटेंस में एकदम बराबरी की बात होगी, ठीक। अगर हम एग्जांपल ले ले, जैसे द फूड वाज डिलीशियस, आपने food was delicious, food was tasty अगर हमने लिख दिया, ठीक, delicious tasty is almost same thing, same चीज होती है। फूड वाज टेस्टी, फूड बहुत टेस्टी था, food was expensive but food महंगा था साथ में यार, ठीक, महंगा था बट टेस्टी था। ये क्या हो गया, दोनों में आपने बेटा खाने की बात की, सब्जेक्ट एक तक खाने की आपने बात की, मगर आपने क्या किया, अलग अलग सेंटेंस में किया। तो बस कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन ऐसे ही सेंटेंसेस को, ऐसे ही वर्ड्स को, फ्रेजेस को जोड़ता है जिसमें भाई बात एक जैसी हो रही हो। बात का जो टॉपिक होगा वो अलग हो सकता है, जो आपका जो टोटल रिजल्ट निकल रहा है भाई, खाने की कहाँ पैसे की बात हो रही है, एक जगह खाने की टेस्ट की बात हो रही है, मगर बात तो खाने की ही हो रही है ना।
बात खाने से हटके तो कुछ हो नहीं रही है। तो बराबरी का सेंटेंस जिसमें सब्जेक्ट एक होता है, या तो फिर अगर सब्जेक्ट किसी वजह से डिफर कर रहा है तो जो आप कहना चाह रहे हो ना वो एक, वो कहीं ना कहीं बराबरी की बात होगी। अक्सर सब्जेक्ट सेम होता है कोऑर्डिनेटिंग आपके कंजंक्शंस में। तो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन वही सेंटेंसेस को, वही वर्ड को जोड़ता है जहां पे आपकी बात एकदम बराबरी की हो रही हो। आपका जो सेंटेंस ए है और सेंटेंस बी है, दोनों सेम ही बात कह रहा हो, सेंस बात का अलग हो, मगर बात जो कर रहा है एकदम बराबरी की। भाई दोनों ने क्या किया, खाने का फीडबैक दिया, खाना बहुत ही टेस्टी था, खाना बहुत ही महंगा था। दोनों ने क्या किया, फीडबैक दिया है। आपने मेरी टीचिंग का फीडबैक दिया, तो दोनों क्या है, टीचिंग का feedback, teaching is very good, teaching needs improvement. आपने क्या किया, दो जगह फीडबैक दिया, तो आपने क्या किया भाई, बराबरी की बात, मैम की टीचिंग की ही आपने दोनों सेंस में बात की है, ठीक। आपने खाने की बात की, आपने किसी के लुक की बात की, आपने किसी के टैलेंट की बात की, आपने किसी की सिंगिंग और डांसिंग की बात की, तो दोनों टैलेंट है, दोनों स्किल है, बराबरी की बात है। तो उस जगह बेटा आप कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का प्रयोग करते हो, ठीक ना। कोऑर्डिनेटिंग conjunctions जहां पे इक्विवेलेंट बराबर के, जो आपका सेंटेंस ए है वो बराबर होता है सेंटेंस बी का, वहां पे आप बेटा कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का ही प्रयोग करते हो और कोई कंजंक्शन नहीं लगता। जैसे समीरा एंड अरुण, अब आप समीरा और अरुण की बात कर रहे हो, समीरा अरुण का क्लासमेट है, समीरा अरुण की क्लासमेट है, अरुण समीरा का क्लासमेट है, बराबर की बात है यार, इधर से कान पकड़ो इधर से कान पकड़ो, बात तो वही है ना। बस food was delicious but expensive, food बहुत ही टेस्टी था, डिलीशियस था, बट बहुत महंगा था। दोनों ने क्या बात की, दोनों ने खाने की ही बात की है, बराबर की बात है, ठीक। तो आप उस जगह पे भाई कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का प्रयोग करते हो। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन की जहां पे बेटा बात आती है वहां पे आपके पास आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, इसको मत भूलना, ठीक। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन में लिमिटेड वर्ड्स होते हैं जो होते हैं बस, उससे ज्यादा कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन में कुछ भी नहीं होता। इक्विवेलेंट सेंटेंस हो तभी ये शब्द लगेंगे। फैन बॉयज मतलब पंखे वाले लड़के, फैन बॉयज ऐसे करके याद कर लो। एफ से आपका होता है फॉर, एफ से आपका बेटा होता है फॉर, ठीक। ए से आपका होता है बेटा एंड, एन से आपका होता है बेटा नॉर, बी से आपका होता है बट, ओ से आपका होता है और, वाई से आपका होता है बेटा येट, एस से होता है सो। तो बस आपके कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन में यही शब्द होते हैं, इससे ज्यादा कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन में बेटा कुछ भी नहीं होता।
ठीक, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, बस यही शब्द का यूज होता है और कुछ भी नहीं होता। यही आपके जो फैन बॉयज, आपके जो सात शब्द हैं, बस यही सात शब्द यूज होते हैं। ये कहाँ पे यूज होते हैं? ये वहां पे यूज होते हैं जहां पे इक्विवेलेंट सेंटेंस ए और सेंटेंस बी भाई बराबरी की बात कर रहे होते हैं, वहां पे इन शब्दों का प्रयोग होता है बेटा। आगे बढ़े अगर सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन पे, जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, जैसे हमारे स्कूल्स में कोऑर्डिनेटर्स होती हैं, सबऑर्डिनेटर्स होती हैं, और ये कोऑर्डिनेशन का काम करती हैं, वो क्या देखती है, तालमेल बैठाने का। ठीक, अब इसमें हो सकता है यार कोई टीचर मतलब जीके पढ़ा रही हो जिसका कम दिन सब्जेक्ट होता हो, कोई टीचर आपकी इंग्लिश पढ़ा रही हो जिसका ज्यादा मतलब एक वेटेज होता है सब्जेक्ट का, मगर उनको क्या करना, दोनों टीचर्स में तालमेल बैठा के चलना। टीचर तो टीचर होती है यार, तालमेल बैठाना है। वैसे ही हो सकता है यार एक सेंटेंस, जैसे आपका कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन दो इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट सेंटेंसेस को जोड़ता है, क्लॉजेस को जोड़ता है। मतलब अगर आपका एक सेंटेंस नहीं जोड़ रहे हैं हम किसी सेंटेंस से, जैसे she is a, she is a good girl, she is beautiful, ठीक, अगर आपने she is a good girl पढ़ा, एक प्रॉपर सेंटेंस है, ठीक, एक प्रॉपर सेंटेंस है। और अगर आपने, चलो कोई अच्छा सा एग्जांपल लेते हैं यार, खाने की बात करते हैं यार, खाने की, I love to eat pizza, मुझे पिज्जा खाना पसंद है, ठीक, I love to eat burger, मुझे बर्गर खाना भी भाई बहुत पसंद है, ठीक, I love to eat pizza, अगर आपने सेंटेंस ए पढ़ा तो ठीक है यार, मुझे पिज्जा खाना पसंद है, तुमने कहा ठीक है मैम की पसंद है भाई पिज्जा खाना। सेंटेंस बी पढ़ा आपने, सेंटेंस बी पढ़ा, ठीक है मैम की पसंद है भाई बर्गर खाना। सेंटेंस ए का खुद का मीनिंग है, सेंटेंस बी का खुद का मीनिंग है, दोनों में से कोई भी अधूरा नहीं है, दोनों का खुद का एक मीनिंग है, खुद का एक सेंस है, अपनी बात कह रहे हैं, उनको एक दूसरे की जरूरत नहीं है, मत भी जोड़ो तब भी वो लोग जिंदा हैं, एक दूसरे के बिना भी खुश हैं, ठीक। तो इस केस में जब सेंटेंस ए और सेंटेंस बी का खुद का वजूद होता है, खुद का स्टैंड होता है, डोंट नीड सपोर्ट भाई, खुद के पे है, खुद पे है, खुद पे है, उस जगह पे हम यूज करते हैं आपका कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। बस इसी केस में जब दोनों सेंटेंस के खुद के वजूद, खुद की मौजूदगी, खुद की जरूरत, सब कुछ पूरी है, सामने वाले की कोई जरूरत नहीं, सामने वाले सेंटेंस को ना इसको इसकी जरूरत है ना इसको इसकी जरूरत है, खुश है दोनों, तब भी भाई घर वालों ने बोला ठीक है यार मर्ज कर दो, क्या ही फायदा है, ज्यादा लाइन ले रहे हैं। I love to eat pizza and burger.
अब तुमने जो ये शब्द एंड का प्रयोग किया, तुमने क्या किया, दो ऐसे सेंटेंस को जोड़ दिया जिनको एक दूसरे की जरूरत नहीं थी। तुमने अपनी मर्जी से जोड़ा है कि तुम्हारे को लिखना कम पड़े, पेन की इंक थोड़ी कम खर्चा हो और लाइन थोड़ी कम खर्चा हो, ठीक, और कंजंक्शन का थोड़ा यूज हो जाए यहाँ पे, तुम्हारी चीजें, तुम्हारी वोकेबलरी और इनहेंस लगती है तुम कंजंक्शन यूज करते हो। बहुत लंबी राम कथा गढ़ने से अच्छा है तुम उसको थोड़ा छोटा करके अपनी बात बोल दो, ठीक। I love to eat pizza and burger, मुझे पिज्जा और बर्गर खाना पसंद है। आपने इसमें एंड लगाते ही आपने अपने सेंटेंस को भाई कंप्लीट कर दिया, I love to eat pizza and burger. ज्यादा लंबी कथा मत गाना, कंजंक्शन बस वहीं पे यूज होता है, थोड़ा सा कंसाइज कर दो चीजों को तो, ठीक। I love to eat pizza and burger, आपने अपने सेंटेंस से, सेंटेंस भी इंडिपेंडेंट सेंटेंस थे, एक दूसरे की जरूरत नहीं थी, तब भी आपने उसको मर्ज कर दिया, तो वहां पे आप कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का प्रयोग करते हो। सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन बेटा ऐसे दो सेंटेंसेस को जोड़ता है जो अधूरे होते हैं, जिनको सपोर्ट की जरूरत होती है, एक के बिना दूसरा अधूरा है, ठीक। Subordinating conjunctions connect independent clause और डिपेंडेंट, ठीक, ऐसा हो जाता है। कभी सेंटेंस ए कंप्लीट है मगर सेंटेंस बी आर इनकम्प्लीट है, तो अब एक को कंप्लीट करने के लिए भाई इनसे जोड़ दो, तभी ये बेचारे के सर पे ताज आएगा, वरना ये अधूरा रह जाएगा, ठीक। बस आपके सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का यही काम होता है। या तो फिर भाई दोनों अधूरे होंगे, दोनों को एक दूसरे की जरूरत होगी, या तो फिर इन दोनों में से कोई एक तो अधूरा होगा ही होगा, जिसको मतलब वो डिपेंडेंट है, उसको जरूरत है, वो खुद के ऊपर नहीं खड़ा हो पा रहा, उसको सपोर्ट की जरूरत है, ठीक। She started reading when she was five. She was five अगर हमसे बोले, तुम बोलोगे क्या हो गया, पांच साल का तो हम सभी थे। शी स्टार्टेड रीडिंग, उसने पढ़ना शुरू कर दिया। अब क्या है, अब इसमें क्या है, शी स्टार्टेड रीडिंग, उसने पढ़ना शुरू कर दिया, तो ठीक है उसने पढ़ना शुरू कर दिया, तो अपने भाई अपने ऊपर है। शी वाज फाइव, क्या फाइव, तुमने क्या किया, इन दोनों को जब जोड़ दिया तो भाई जब वो पांच साल की थी तब उसने पढ़ना शुरू कर दिया। Because of the weather she decided to stay home, she decided to stay home, उसने डिसाइड किया घर पे रहेगी, ठीक। बिकॉज ऑफ द वेदर, अगर हमने बोला ऑफ द वेदर, ठीक, बिकॉज आपका हो जाता है कंजंक्शन, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, ठीक। वो घर, क्योंकि वेदर ऐसा, क्योंकि वो मौसम ऐसा था, तो मौसम ऐसा था तो क्या किया उसने, मौसम चली गई क्या छाता लेके ऑफिस? नहीं यार, मौसम ऐसा था इसलिए वो घर पे रह गई। तो ये जो सेंटेंस ए है अधूरा है सेंटेंस बी के बिना, राइट। तो आपने बिकॉज जोड़ के वजह बताते हुए बता दिया भाई because of the weather she decided to go to, she decided to stay at home, उसने डिसाइड किया भाई वो घर पे रहेगी। सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन की लिस्ट बहुत बड़ी होती है यार, जितने भी आपके सेंटेंस में जितने भी शब्द आपके होते हैं कंजंक्शन में, apart from coordinating, fan boys की हटा के सब आपके सबऑर्डिनेटिंग ही कंजंक्शन में ज्यादातर आते हैं। After, although, as, as if, as soon as, because, unless, until, though, than, since, in order that, when, whenever, where, whereas, wherever, wherever and while. All these are part of your subordinating conjunctions. Now jumping towards the last conjunction, Sir please take me to OBS. हाँ, now jumping towards your last conjunction. Last conjunction की जहां पे बेटा बात होती है, वहां पे हमारी बात होती है कोरिलेटिव, मतलब रिलेटिव मतलब रिश्तेदार, उस सेंटेंस के उस कंजंक्शन के रिश्तेदार होते हैं जो हमेशा उसके साथ वाक्य में आते हैं। जैसे आप पीछे देख सकते हो कि मैम के दो पर लगे हैं, है ना, एक के साथ एक अपना अटैच है, पेयर में है, जोड़े में आया है। बस वैसे ही आपका बेटा कोरिलेटिव कंजंक्शन होता है, वो हमेशा आपका पेयर में आता है, वो कभी भी अकेले नहीं आता। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन भाई बराबर के सेंटेंस को जोड़ता था, सबऑर्डिनेटिंग एक बराबर का नहीं है तो फिर दोनों बराबर के नहीं, ऐसे सेंटेंसेस को जोड़ता था। कोरिलेटिव हमेशा आप ऐसे पहचान करोगे उसकी, वो हमेशा पेयर में आता है, दो जोड़े में आता है, वो हमेशा दो होता है, एक पेयर में दो होते हैं हमेशा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, जैसे आपकी कोरिलेटिव, जैसे आंख आपकी दो होती है, सैंडल पहनते हो, मैम ने सैंडल पहन रखी है, मैम ने क्या मतलब एक ही सैंडल पहनी, नहीं मैम ने दो सैंडल पहनी ना, जोड़े में ये लोग, राइट। एक से तो आएंगे नहीं लंगड़ी खेलते हुए, दो ही पहनेंगे ना, तो बस कोरिलेटिव कंजंक्शन भी आपके ऐसे ही होते हैं बेटा, हमेशा पेयर में आते हैं, हमेशा दो में आते हैं, उनकी पहचान ही होती कि वो पेयर में है। मोजे हैं दो पहनोगे यार, चप्पल है दो पहनोगे, आपका पोम्पोम है उसको भी हमेशा दो ही लेते हो हाथ में, पैर के फुटप्रिंट हमेशा दो ही आते हैं, ठीक। Correlative conjunction as the name suggest भाई पेयर में आता है, वो कनेक्ट करता है फ्रेजेस और क्लॉजेस को, हमेशा वो पेयर में आता है। या तो फिर भाई समीरा, अब ईदर और, और जब अकेले आता है तो भाई वो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, मगर और जब अपने बड़े भाई के साथ आता है तो वो आपका कोरिलेटिव कंजंक्शन है, और का बड़ा भाई है ईदर। या तो फिर ईदर और, और कहाँ पे लगता है, हिंदी में बोलते हैं या तो फिर, या तो फिर तुम आओ, या तो फिर अपनी मम्मी को भेजो आज पार्टी में, मतलब एक आदमी को तो आना ही पड़ेगा। या तो फिर not only the staff but also, not only के साथ जोड़ीदार है आपका, बट ऑल्सो की जोड़ी बनती है, ठीक। ये सब आपके कोरिलेटिव कंजंक्शन के एग्जाम्पल्स हैं बेटा। Either you, either you learn how to do it और you will have to force the, you will have to face the consequence. या तो फिर भाई तुम सीख लो कैसे कोई काम होना, या तो फिर भाई तुमको फिर झेलना होगा, सारी मुसीबत तुम्हारे मत्थे आएगी, तुम्हें सब कुछ झेलना होगा। या तो फिर इधर और और का, इधर आपका छोटा भाई यंगर ब्रदर है, और आपका सॉरी यंगर ब्रदर, इधर आपका एल्डर ब्रदर है, ठीक। तो छोटे भाई के साथ हमेशा बड़ा भाई आएगा सेंटेंस में, इधर हमेशा आएगा आएगा, ठीक। ये लोग हमेशा पेयर में होते हैं, एक पेयर आपका हो जाता है इधर और और का, ठीक। ये ऑलवेज पेयर, इधर कभी भी अकेले नहीं आता, वो हमेशा और के साथ आता है। Neither did Rachel nor her friends make it to the event. ना तो भाई रेचल आई, ना तो उसके दोस्त आए, ठीक। अब दूसरा पेयर आपका क्या होता है जो आपको मिलता है, नीदर नॉर, ना तो। सबसे पहला पेयर था ईदर और का, दूसरा पेयर आपका आता है नीदर और नॉर का मतलब इधर और, या तो फिर भाई तुम हो या तो फिर अपनी मम्मी को, ना तो भाई तुम आओगी ना तो तुम्हारी मम्मी आएंगी, दोनों से कोई भी नहीं आएगा पार्टी में, ठीक। Not only did they block the road but they also kept shouting slogan. ऐसा नहीं सिर्फ उन्होंने सड़कें ही बांध, बंद करी, साथ में भाई वो चिल्ला भी रहा। ऐसा नहीं मम्मी सिर्फ हम लोगों को डांटती है, हम मम्मी हम लोगों को प्यार भी बहुत करती है, ऐसा नहीं सिर्फ ऐसा ही है भाई, ऐसा भी होता है। नॉट ओनली बट ऑल्सो जो आपका होता है भाई, ये ऐसा आपका सेंटेंस होता है। आपके ऐसे दो कंजंक्शन हैं जो हमेशा पेयर में चलते हैं, not only but also. Manoj was saying that he is not sure where whether he would he should stay back tonight or leave home immediately. Now, no sooner did my mom complete all the kitchen work than she started cleaning the house. No sooner के साथ आपका than, ठीक। Manoj was saying that he is not sure whether he should stay back tonight. Whether के साथ आपका और, ये आपके कॉम्बिनेशंस चलते हैं जो हमेशा आपके कोरिलेटिव कंजंक्शन से बेटा इन अ पेयर चलते हैं, हमेशा जोड़े में चलते हैं, ठीक। Correlative always talk in a pair, they always go hand in hand. So ये था आपकी कंजंक्शन की कहानी। तीन तरीके के, तीन वैरायटी के आपके कंजंक्शन होते हैं, तीन टाइप के आपके कंजंक्शन होते हैं। सबसे पहले कंजंक्शन आपके शब्दों को जोड़ता है, आपके वर्ड्स को जोड़ता है, आपके वाक्यों को जोड़ता है। फिर उसके तीन भाग हो जाते हैं। एक होता है आपका कोऑर्डिनेटिंग, जो बराबर के सेंटेंस अगर नहीं भी जोड़ा तब भी काम चल रहा है, जोड़ दिया तब भी काम चल रहा है। आपका फिर आता है सबऑर्डिनेटिंग, मतलब एक को दूसरे के साथ जोड़ोगे तभी मीनिंग निकलेगी, वरना मीनिंग नहीं निकलेगी, एक सेंटेंस वेस्ट में चला जाएगा। फिर आपका था कोरिलेटिव। कोरिलेटिव हमेशा पेयर्स में आके वाक्यों को जोड़ता है, वो कभी भी अकेले आके नहीं जोड़ता, वो हमेशा पेयर्स में आके बेटा वाक्यों को जोड़ता है। बस आपको एग्जाम में इतना सा याद रखना है। कंजंक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है। आप जो बहुत लंबी लंबी कहानियां बताते हो सेंटेंस बोलते टाइम, वैसे बोलोगे ना तो फिर एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आएंगे। और अगर आप आगे चल के ईलेट्स की तैयारी कर रहे हो, या तो फिर आप भाई टीचर बनना चाहते हो इंग्लिश की, या तो फिर आप कहीं भी फॉर एग्जाम्पल अगर आप यूपीएससी ही पढ़, आप यूपीएससी क्रैक करना चाहते हो, आप आईएएस बनना चाहते हो, लास्ट आपको जो फेज होता है ना जहाँ पे मैक्सिमम बच्चे रिजेक्ट हो जाते हैं, वो होता है आपका इंटरव्यू का फेज। बच्चे बहुत अच्छे होते हैं स्टडीज में, सब कुछ हंड्रेड परसेंट एकदम पेपर एकदम एकदम फाड़ू नंबर आते हैं उनके, बट स्टिल जो ब्रेकेज पॉइंट होता है ना वो आपका इंटरव्यू होता है, वहां पे आपको बोलना है, you need to speak, even in IELTS you need to speak, आपको बोलना होता है। एक फेज होता है आपको बोलना है, अपनी इंग्लिश कॉन्वर्सेशन से आपको सामने वाले को कन्विंस करना है, इतनी आपकी बातों में अच्छा ही हो। डजेंट मैटर इंग्लिश में बात करो हिंदी में, यूपीएससी में लैंग्वेज आपकी खुद की चॉइस की होती है, बट हाँ ये कंजंक्शन तो आपके होते हैं ना, आपको तो लंबे लंबे वाक्य नहीं बोलने हैं, सामने वाले को इतनी कन्विंसिंग लाइन बोलनी, कम शब्दों में अच्छी बात बोलनी है आपको। तो कंजंक्शन वहीं पे बेटा यूज होता है, आपकी वोकेबलरी को बहुत इन्हांस करता है। तो चलिए बच्चों मिलते हैं तुम लोगों से अब हम नेक्स्ट क्लास में। तुम लोग अपना ख्याल रखना, खुश रहना, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, और, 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 और बड़ों की इज्जत, छोटों से प्यार। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियोस में मेरे यार। टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय इंग्लिश।